हाय एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर Kahaniwala Swapnil. हमारा मकसद है कि हम अच्छी अच्छी कहानियाँ आपको सुना के आपका मनोरंजन करें। आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊँगा और इस कहानी का शीर्षक है, Woh Kaun thi। आइए फिर बिना वक्त ज़ाया किए सीधा आज की कहानी सुनते हैं। चौधरी साहब बैंक में मैनेजर की पोस्ट पर कार्यरत थे। काफ़ी खुशहाल ज़िंदगी थी। घर में उनके अलावा उनकी पत्नी और एक बेटा बेटी थे। दोनों काफ़ी छोटे थे, इसलिए घर पे ही रहते थे। बेटा और बेटी दोनों सुशील और शांत स्वभाव के थे। चौधरी साहब की पत्नी का जीवन बच्चों को संभालने में ही निकल रहा था। बेटी बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी, बिल्कुल परी की तरह, इसलिए उसे ज़्यादा घर से निकलने नहीं दिया जाता था। बेटा और बेटी बहुत मिलनसार स्वभाव के थे और घर में जब भी कोई आता था, झट से उनके पास चले जाते थे। जिंदगी अच्छी गुजर रही थी, पर एक दिन चौधरी साहब का ट्रांसफ़र शहर से दूर एक गाँव में हो गया और उन्हें आने जाने में बहुत दिक्कत होने लगी। कुछ दिनों तक तो वो अपने पुराने घर से ही आया जाया करते थे। फिर उन्हें गाँव में एक मकान किराए पे मिल गया और वो अपने पूरे परिवार के साथ वहाँ रहने आ गए। मकान के सामने ही एक बड़ा पोखर था, जिसके पास एक पीपल का पेड़ था। वहाँ का वातावरण बहुत ही साफ और शुद्ध हवा मिल रही थी। इससे उनके परिवार की सेहत और स्वास्थ्य पे बहुत अच्छा असर पड़ा। एक दिन चौधरी साहब बैंक गए थे। दोपहर के 12 बजे का समय था। तभी उनके घर के वहाँ एक बूढ़ी आई। उसने जैसे ही चौधरी साहब की बेटी को देखा, उसे गोद में लेकर खिलाने लगी। तभी चौधरी साहब की पत्नी बाहर आई और देखा कि एक अनजान औरत की गोद में उनकी बेटी खेल रही है। तभी उसने उस बुढ़िया से अपनी बेटी को ले लिया और बुढ़िया पे चिल्लाने लगी कि तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो। तो बुढ़िया ने उसे कहा, ये बेटी मुझे दे दे, तेरी बेटी बहुत सुंदर है, मैं बस इसे थोड़ा सा प्यार कर रही हूँ। तो चौधरी साहब की पत्नी ने कहा, मेरी बेटी है, तुम्हें क्यों दे दूँ, कह के उस बुढ़िया को आँखें दिखाने लगी। तभी बुढ़िया ने कहा, इतनी प्यारी बेटी है, मुझे थोड़ी देर के लिए दे दे, इसमें तेरा क्या जाएगा। चौधरी साहब की पत्नी बहुत गुस्सा हो गई। वो बुढ़िया पे चिल्लाने लगी और उसे घर से निकल जाने को कहा। बुढ़िया चौधरी साहब की पत्नी को और उनकी बेटी को घूरते हुए घर से निकल गई।
रात को सब खाना खाकर जब सोने गए तो उनकी बेटी की तबीयत अचानक बिगड़ गई। चौधरी साहब बहुत परेशान हो गए, मगर रात को ही अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेके गए। तीन दिन तक उनकी बेटी का इलाज चला, सारे टेस्ट हुए, सारी दवाइयाँ दी गई, मगर उनकी बेटी की तबीयत किसी तरह ठीक हो ही नहीं रही थी। तभी चौधरी साहब की पत्नी को लगा, हो ना हो इसमें उस बुढ़िया का हाथ है, और इस कारण उस बच्ची को झाड़ फूक वाले बाबा के पास ले गए। बाबा ने जैसे ही बेटी को देखा, उन्होंने कहा, इस बच्ची पर किसी ने जादू टोना करवाया है। और बाबा ने एक ताबीज़ बना के उस बच्ची को पहनने के लिए दी। धीरे धीरे बच्ची की तबीयत ठीक होने लगी और ऐसा कुछ दिनों तक चलता रहा। पर एक दिन अचानक उनकी बेटी सुबह उठ के गायब हो गई। वो किसी को कहीं नज़र ही नहीं आ रही थी। चौधरी साहब की पत्नी ने सारा घर ढूंढ लिया, मगर कोई फ़ायदा नहीं। तभी उनकी नज़र बाहर गई और बाहर उन्हें वो बुढ़िया दिखी। जैसे ही चौधरी साहब की पत्नी बाहर उस बुढ़िया से बात करने गई तो देखा वो बुढ़िया वहाँ से गायब हो चुकी है। सारा दिन ढूंढा, लेकिन बच्ची कहीं नहीं मिली। थक हार कर रिपोर्ट पुलिस में कराई गई। पुलिस ने जब अपनी छानबीन शुरू की तो उन्हें वहाँ के एक आदमी से पता चला कि आखिरी बार चौधरी साहब की बेटी को सुबह सुबह उस पोखर के पास देखा गया था, उस पीपल के पेड़ के नीचे। चौधरी साहब की पत्नी के वर्णन के मुताबिक जब पुलिस ने उस बुढ़िया को ढूँढने की कोशिश की तो पता चला पूरे इलाके में वैसी कोई बुढ़िया रहती ही नहीं है। पुलिस ने बहुत ढूंढा और एक साल के बाद इस केस को बंद कर दिया गया। आज उस बात को 25 साल हो गए, मगर चौधरी साहब और उनकी पत्नी को आज तक पता नहीं चला कि उनकी प्यारी बेटी के साथ क्या हुआ और वो बुढ़िया वो बुढ़िया, वो कौन थी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी किसी कहानी को मैं अपनी आवाज़ दूँ तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल एड्रेस पर अपनी कहानी मुझे ज़रूर भेजें। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा। मिलते हैं अगली बार कुछ नई कहानियों के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें।